Hello my dear student, my name is GD Pandey और मैं make my career के online platform पर JE मैकेनिकल की क्लासेस पढ़ाता हूँ। प्यारे बच्चों, आज के समय का जो कंपटीशन लेवल है किसी भी एग्जामिनेशन का, चाहे वो JE एग्जामिनेशन हो, AE एग्जामिनेशन हो, उसको देखते हुए यह बहुत ज़रूरी है हमें समझना कि हम सिर्फ केवल पढ़ाई करके किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक नहीं। आज के समय पे हमें पढ़ाई के साथ-साथ किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए एक सही रणनीति की आवश्यकता है, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी की आवश्यकता है। जब तक हमारे पास प्रॉपर स्ट्रेटजी नहीं है, जब तक हमें समझ नहीं है कि किस एग्जाम का पैटर्न क्या है, किस एग्जाम का सिलेबस क्या है, किस एग्जाम में किस सिलेबस का कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट है और कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, जब तक ये सारी बातें हमारी समझ में नहीं आएंगी तब तक हम एग्जाम को पास नहीं कर। आपने प्रायः देखा होगा बच्चों की शिकायत होती है कि दो साल से, तीन साल से, चार साल से तैयारी कर रहे हैं, लेकिन पढ़ भी रहे हैं, नॉलेज भी है, लेकिन फिर भी सेलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम है बेटा उनके स्ट्रैटेजी में, उनकी रणनीति में। अगर आपकी रणनीति नहीं अच्छी है तो आप सेलेक्ट होंगे भी तो जो सिलेक्शन आपका एक साल में हो सकता है वो सेलेक्ट होने में आपको तीन से चार साल लग सकते हैं। तो आज हम लोग इस बात पे बात करेंगे कि कौन सी प्रॉपर स्ट्रैटेजी है जहां से आप किसी एग्जामिनेशन में जल्दी से जल्दी सेलेक्ट हो सकते हैं। हमारा जो हेडिंग है आप पढ़ सकते हैं, how to crack any JE examination. मैं JUNIOR ENGINEER_MECHANICAL के लिए स्पेशली पढ़ाता हूं, तो मेरा जो बातचीत होगी वो मैकेनिकल के ओरिएंटेड होगी। किसी भी एग्जामिनेशन को जो JE पैटर्न पे है, JUNIOR ENGINEER के लिए है, उसकी हम लोग बात करने जा रहे हैं, तो उसकी प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्या रणनीति। रणनीति पे चर्चा शुरू करने से पहले हमने दो पॉइंट्स यहाँ बना दिए हैं आपकी सुलभता के लिए। कौन लोग JE एग्जाम दे सकते हैं? JE एग्जाम देने की जो एलिजिबिलिटी है, डिप्लोमा के स्टूडेंट्स हैं, पॉलिटेक्निक के, वो JE का एग्जाम दे सकते हैं, और जो बीटेक के स्टूडेंट्स हैं वो भी JE का एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन बीटेक के स्टूडेंट्स केवल सेंट्रल गवर्नमेंट में JE का पेपर दे सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट में ये अलाउड नहीं रहता है। अगर हम ब्रांचेस की बात करें तो आपको पता है, आप सब इंजीनियर्स या फिर JUNIOR ENGINEER हैं, डिप्लोमा आपने किया है। चार ब्रांचेस मुख्य रूप से हमारे यहाँ होती हैं, ब्रांचेस तो और भी सारी होती हैं, मैकेनिकल है, सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है। लेकिन चूंकि हम स्पेशली मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ाते हैं तो हमारी पूरी बातचीत जो होगी वो मैकेनिकल के आसपास ही रहेगी। आगे से जो भी हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो हम किसके लिए करेंगे।
सबसे पहले किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए जो बेहद ज़रूरी काम है ये समझना कि उस एग्जाम का पैटर्न क्या है। एक बात समझिए बेटा, हर एग्जाम का पैटर्न अलग-अलग होता है। अगर हम इंजीनियरिंग के एग्जामिनेशन की बात करें तो बहुत सारे एग्जाम होते हैं, GATE है, एससी है, Engineering Services एग्जामिनेशन। इन दोनों एग्जाम को केवल बीटेक वाले ही दे सकते हैं और डिप्लोमा होल्डर्स इनको नहीं दे सकते। अगर हम डिप्लोमा की बात करें तो JE एग्जाम है, लेकिन JE एग्जाम में भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं बेटा। JE एग्जाम में एक एग्जाम है SSCJE, दूसरा एग्जाम है आपका RAILWAYJE, तीसरा आपका है स्टेट JE। हर एक एग्जाम का पैटर्न डिफरेंट डिफरेंट होगा। जब तक आपका पैटर्न से परिचय नहीं होगा तब तक आप एग्जाम को क्रैक करने में बहुत असुविधा आपको आएगी। हाँ, एक एग्जाम होता है मेरे प्यारे बच्चों, का नाम है JE, SSC JE, staff selection commission जो JE का एग्जाम लेता है। मेरे हिसाब से ये बहुत ही स्टैंडर्ड पैटर्न है। अगर मैं आपको कहूं कि आप किस पैटर्न को फॉलो करें तो आप SSCJE के पैटर्न को फॉलो करें। बाकी जो सारे एग्जामिनेशन हैं वो आपके इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए दिखाई पड़ेंगे। जो थोड़ा बहुत चेंजेस है वो पर्टिकुलर एग्जाम के अकॉर्डिंग आप मैनेज कर सकते हैं। तो आज का जो वीडियो में हम लोग बात करेंगे वो स्पेशली हम किसके लिए करेंगे, हम स्पेशली बात करेंगे SSCJE को लेकर के। इसलिए मैंने यहाँ देखिए ब्रैकेट में लिख भी दिया है कि हमारा डिस्कशन किसके लिए है, SSCJE के लिए। अगर आपने SSCJE के पैटर्न पे काम कर लिया है तो आपको RAILWAYJE में क्या चीज़ें चाहिए, आपको स्टेट JE में क्या चीज़ें चाहिए, पीएसयूज में क्या चाहिए, वो डिस्कशन थोड़ा बहुत है वो हम लोग बाद में कभी कर लेंगे, ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। ये एक स्टैंडर्ड पैटर्न है, मैं बार बार इसी बात पे जोर दे रहा हूं, ये एक स्टैंडर्ड पैटर्न है, आप इसको फॉलो करने का प्रयास करिएगा। अगर हम लोग SSCJE की बात करें तो देखिए SSCJE या कोई भी JE एग्जाम है, मुख्य रूप से वहां दो चीजें पूछी जाती हैं। एक पूछा जाएगा आपसे टेक्निकल के बारे में और दूसरा आपसे पूछा जाएगा नॉन। अगर हम SSCJE का पर्टिकुलरली बात करें तो हमने यहाँ ब्रांच कौन सी ले ली है, मैकेनिकल। क्योंकि मैं मैकेनिकल पढ़ाता हूँ, ये क्लासेस मैकेनिकल के लिए हैं, तो मैं सब कुछ मैकेनिकल पे बेस्ड होकर के आपको बता रहा हूँ। तो मैकेनिकल में जो टेक्निकल पेपर आपका होता है वहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने आते हैं बेटा, हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे और मार्क्स कितने होते हैं, हंड्रेड, यानी सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ मार्क्स के रहेंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। ठीक है, ये आपका टेक्निकल का पैटर्न है। नॉन टेक का पैटर्न क्या है, नॉन टेक में बेटा जीएस आएगा और आपकी रीजनिंग आएगी। जीएस में नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, फिफ्टी, और मार्क्स कितने हैं, फिफ्टी। रीजनिंग में भी मार्क्स हैं फिफ्टी और क्वेश्चंस भी।
अब आप समझिए, हालांकि ये SSC JE का पैटर्न है, लेकिन आप किसी भी एग्जामिनेशन को देंगे आपको तीन चीजें ही अमूमन पूछी जाती हैं, जिसमें मुख्य रूप से आपकी जो ब्रांच है मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, वो पूछी जाएगी। इसके अलावा आपको जीएस पूछा जाएगा और आपसे रीजनिंग पूछा जाएगा। बस चेंजेस ये हो सकते हैं कि कहीं-कहीं पर रीजनिंग के साथ-साथ आपसे मैथ भी पूछ लेंगे, तो डीएमआरसी है तो वहां पे आपसे इंग्लिश पूछ लेंगे, कुछ एग्जामिनेशन है वहां आपसे हिंदी पूछ लेते हैं। तो वो बहुत स्मॉल चेंजेस हैं, लेकिन आप समझिए कोई भी एग्जाम है टेक्निकल तो आपसे पूछेगा ही पूछेगा, आपसे जीएस पूछेगा ही पूछेगा, लगभग रीजनिंग लगभग आपसे सब एग्जाम में पूछता ही पूछता है। तो अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करते हैं तो अगर आप किसी दूसरे एग्जाम के लिए जाते हैं तो थोड़े बहुत चेंजेस से आप उसको भी मैनेज कर सकते हैं। तो ये हमारा पैटर्न है SSC JE एग्जामिनेशन की अगर हम लोग बात करें तो। अब बच्चों ये जानना जरूरी है कि इस पैटर्न में आगे हमें क्या समझना है। देखिए आपका जो सब्जेक्ट होता है उसमें एक सब्जेक्ट नहीं है, उसमें 14, 12, 15 सब्जेक्ट होते हैं, जिस तरह से आप डिवाइड करें। लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि किस एग्जामिनेशन के लिए कौन सा सब्जेक्ट मायने रखता है ज़्यादा। मेरे हिसाब से तो सारे सब्जेक्ट्स मायने रखते हैं, सारे ही सब्जेक्ट्स आपको अच्छे से प्रिपेयर करने चाहिए, लेकिन किस पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है, यही तो रणनीति है। आगे का जो हमारा स्लाइड है हम इसके बारे में बताने आपको जा रहे हैं। यहाँ लिखा है distribution of marks, subject wise marks किसमें ज्यादा आते हैं और किसमें कम आते हैं। देखिए हमने आपके लिए ये बनाया है जो चार्ट, आपको सबसे सिंपलेस्ट तरीके से समझाने का प्रयास किया है। अगर मैं Mechanical Engineering की बात करूं तो मैकेनिकल को मैंने पांच भागों में बांट दिया। आपने मैकेनिकल में 15 सब्जेक्ट पढ़े होंगे, 12 पढ़े होंगे, 30 पढ़े होंगे, 35 पढ़े होंगे बीटेक में, उससे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता। कुल मिलाकर के हमने इसको पांच भागों में बांट दिया। ये पांच सब्जेक्ट नहीं है, ये पांच सेक्शन हैं। हर एक सेक्शन में अपने अपने पार्ट्स हैं। जैसे अगर थर्मल इंजीनियरिंग की बात करें तो यहाँ पांच सब्जेक्ट आएंगे। पहला सब्जेक्ट आपका आएगा बेसिक Thermodynamics. क्या आएगा बेटा? बेसिक Thermodynamics. दूसरा सब्जेक्ट आपका आएगा पावर प्लांट इंजीनियरिंग। तीसरा सब्जेक्ट आपका आता है रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग। चौथा सब्जेक्ट आपका आएगा हीट ट्रांसफर। पांचवा सब्जेक्ट आपका आएगा आईसी इंजन्स। तो एक सेक्शन में पांच सब्जेक्ट हैं, तो मैंने पूरे सेक्शन को एक साइड से आपको अलग रखा। अब हमें यह जानना बहुत जरूरी है कि यह सेक्शन हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आप देखिए टेक्निकल जो मैकेनिकल है उसमें टोटल मार्क्स की संख्या कितनी है? 100 मार्क्स, हमने अभी पिछले स्लाइड में आपको बताया। अब आप देखिए 100 में से Thirty marks, thirty marks, one by third कौन कवर कर रहा है? आप सोचिए कितना इंपॉर्टेंट ये पार्ट होगा, इसके ये पांचों हिस्से कितने मजबूत होंगे। अच्छा, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर इनका आपस में बता दीजिए, ये पांचों में कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो बेटा, ये पांचों एक दूसरे से म्यूचुअली जुड़े हुए हैं। अगर आपको बेसिक Thermodynamics नहीं आएगा तो आपको पावर प्लांट नहीं आएगा, आपको आरएसी समझ में नहीं आएगी, आपको आईसी इंजन समझ में नहीं आएगा। तो मेरी गुजारिश है आपसे कि आप इसके अंदर मत डिस्ट्रीब्यूशन करिए, ये सेक्शन पूरा पढ़िए, क्योंकि अगर आपने पावर बेसिक Thermodynamics नहीं पढ़ा, आप पावर प्लांट बहुत पढ़ भी लेंगे तो आपके क्वेश्चन फंस जाएंगे। इसीलिए मैंने सेक्शन का डिवीजन भी इस तरह से किया है, और आपको जब मैं पढ़ाऊंगा ऑनलाइन तो मैं इसी तरह से आपको पढ़ाऊंगा भी क्रम में। लेकिन इंपॉर्टेंट समझिए, it is one of the most important subject for JE examination. नाम है थर्मल इंजीनियरिंग। उसके अंदर पांच सब्जेक्ट आते हैं, कम से कम नहीं तो थर्टी परसेंट कवर करता है, थर्टी परसेंट। दूसरे सब्जेक्ट की बात करें, FLUID MECHANICS and hydraulic machines, दूसरा सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट। आप देखिए थर्टी परसेंट यहां कवर हो रहा है, थर्टी परसेंट यहां। और जो मैं डेटा आपको दे रहा हूं बच्चों, वो ऐसे ही अपने से बना के नहीं दे रहा हूं। पिछले पांच वर्षों में SSC JE एग्जामिनेशन का जो पैटर्न रहा है उसकी स्टडी के आधार पर ये डेटा दिया जा रहा है। और यही डेटा जितने भी मानक इंस्टीट्यूट हैं पूरे भारत में, जो SSC JE के सबसे बड़े इंस्टीट्यूट से जो तैयारी कराते हैं, सबके पास यही सेम डेटा है। ये डेटा एक स्टैंडर्ड डेटा है, ये कहीं से लाया नहीं गया है। आप देखिए FLUID MECHANICS भी कितना इंपॉर्टेंट है, आपको थर्टी मार्क्स कवर करता है। आपके लिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट ये होना चाहिए और दूसरा ये होना चाहिए। और आप कमाल की बात देखिए, केवल आप दो सब्जेक्ट बढ़िया से प्रिपेयर कर लीजिए, दो सेक्शन अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, तो आप देखिए सिक्सटी मार्क्स तो आप यहीं से हासिल कर ले रहे हैं, सिक्सटी मार्क्स माय डियर। आप समझिए ये स्ट्रेटजी है। अब एक लड़के ने कहा जिसको पता नहीं है, स्ट्रेटेजिकल नॉलेज नहीं है, वो पता चला जहां नंबर कम आ रहे हैं, जहां से कम पूछा जाता है उनको बहुत सारा पढ़ रहा है, और जहां से अधिक पूछा जाता है वो पढ़ ही नहीं रहा है, तो वो कैसे एग्जामिनेशन को क्रैक करेगा? ये चीजें कौन बता सकता है? चीजें वो बता सकता है जिसने खुद एग्जाम्स क्रैक किए। हम लोगों ने एग्जाम्स क्रैक किए, ऑल इंडिया एग्जाम्स क्रैक किए, GATE क्रैक किया है, वेरियस गवर्नमेंट सर्विस के एग्जाम में सेलेक्ट होकर के छोड़ के तब हम लोग पढ़ा रहे हैं। तो हमको ये पता है कि कौन से एग्जामिनेशन में कहां पर पैटर्न क्या है। अच्छा भाई, उसके बाद देखिए यहां मैंने इस सेक्शन में तीन सब्जेक्ट रख दिए हैं। SOM, कुछ बच्चे SOM को MOS भी कहते हैं, मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड्स या स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। एक सब्जेक्ट है आपका मैकेनिक्स और एक है मशीन डिजाइन। ये तीनों को ले करके पंद्रह नंबर है, जबकि GATE का एग्जाम है, ईएससी का एग्जाम है, वहां ये चीजें ज्यादा पूछी जाती हैं, लेकिन यहां पर कम पूछी जाती हैं। तो you should be very much clear.
About the examination, about the approach of examination. आपको कौन सा पेपर देना है और कौन से पेपर में कौन सा सब्जेक्ट कितना पूछा जाता है, अगर आपको उसका आइडिया नहीं है तो आप जो सब्जेक्ट पढ़ के जाएंगे पता चला वो पेपर में नहीं आया, जो नहीं पढ़ के गए थे वही सब आ गया। अगर आप GATE देने जा रहे हैं यू हैव डिफरेंट अप्रोच, अगर आप JE देने जा रहे हैं you should have different approach. हर एग्जाम का अलग अप्रोच। यहां पर 15 मार्क्स तक देखा गया है मैक्सिमम। उसके बाद प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, GATE का one of the most important part. GATE में यहां से खूब सारे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन JE में बहुत क्वेश्चंस नहीं आते हैं। 13 मार्क्स के अराउंड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। और लास्ट में थ्योरी ऑफ मशीन, कई लोगों को थ्योरी ऑफ मशीन दो हिस्सों में तोड़ देते हैं, kinematics of machine, dynamics of machine, दोनों को मिला के 12 मार्क्स का। इस एनालिसिस को कराने का, इस, इस चीज को बताने का मेरा उद्देश्य यह है कि आप समझें, स्ट्रेटजी बनाएं, सही रणनीति बनाएं कि कौन से हिस्से से कितने मार्क्स आप उठा सकते हैं। केवल, अ, पढ़ने से ही नहीं होगा बेटा, सही दिशा में पढ़ने से होगा। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि सक्सेस जो है ना वो वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर समझते हैं? वेक्टर क्वांटिटी वो होती है जिसमें सिर्फ एफर्ट नहीं है, आपको एफर्ट तो लगाना ही पड़ेगा, मैग्नीट्यूड ऑफ एफर्ट के साथ साथ आपको प्रॉपर डायरेक्शन भी होना जरूरी है। जहां एफर्ट और डायरेक्शन दोनों रहेगा वो वेक्टर क्वांटिटी बनेगी। तो सक्सेस वेक्टर है, डायरेक्शन अगर गलत है या डायरेक्शन नहीं है, गलत होने का मतलब डायरेक्शन है ही नहीं, आपको पता ही नहीं है, आप सिर्फ पढ़ते चले जा रहे हैं, तो आपको सक्सेसफुल होने में या तो देर होगी या तो परेशानी होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए हमने क्या किया है, किन चीजों को हमने रखा है। हाँ, जो आपका जीएस का पार्ट है, जो आपका रीजनिंग का पार्ट है, इसका भी हमने यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन दे दिया है। हालांकि इसी सेम पैटर्न का लगभग लगभग सारे एग्जाम में आपको दिखाई पड़ेगा, भले ये SSC JE के लिए है। हर जगह हमने SSC JE लिख दिया है, SSC JE सब जगह लिख देते हैं, क्योंकि ये JE, SSC JE को लेकर के हमने क्लासिफिकेशन किया है, लेकिन मैं बार-बार इस बात को कह रहा हूं कि सेम पैटर्न लगभग सारे एग्जाम्स का है। अगर आप जीएस पढ़ते हैं तो सबसे जरूरी चीज जो पढ़ना है आपको जीके और करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए आप न्यूज़पेपर्स वगैरह फॉलो कर सकते हैं। जीके क्या पढ़ना है आपको, पहले राष्ट्रपति कौन, पहले आखिरी कौन चीज कहाँ है, किसकी राजधानी क्या, ये सामान्य चीजें जो बचपन से लूसेंट वूसेंट से पढ़ते आ रहे हैं। उसके बाद दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको पढ़नी है साइंस। साइंस को मैंने देखिए दो भागों में बांट दिया, फिजिक्स केमिस्ट्री एक साथ रखा और बायोलॉजी बाद में रखा। और आप देखिए करंट अफेयर्स और जीके से कितने मार्क्स आ रहे हैं, 12 मार्क्स। फिजिक्स केमिस्ट्री से कितने आ रहे हैं, 8 मार्क्स। बायोलॉजी से कितने आ रहे हैं, 4 मार्क्स। हिस्ट्री से कितने आ रहे हैं, 5 मार्क्स। पॉलिटी से कितने आ रहे हैं, 6 मार्क्स। इसको ध्यान दीजिएगा, जो इंडियन पॉलिटी, भारतीय संविधान नाम का जो विषय है जो आपके JE एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत सिंपल, बहुत इंटरेस्टिंग और छोटा सब्जेक्ट है। और आप देखिए स्कोरिंग है, 6 मार्क्स आपको दिलाएगा ये।
इसलिए कभी-कभी क्या होता है ना कि छोटे सब्जेक्ट को पढ़ करके भी बहुत अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं, तो क्यों ना लाए जाएं भाई। विद्वान बनने का समय फिर कभी आएगा, अभी तो हमें JE बनना है पहले, और JE बनने के लिए जरूरी है सही रणनीति का पालन करना। पॉलिटी के बाद देखिए इकोनॉमिक्स 6 मार्क्स का है और ज्योग्राफी है 9 मार्क्स का। तो ये कुछ आपका क्लासिफिकेशन। इस एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करनी है, ये सारे क्लासेस आपको ऑनलाइन पोर्टल पर Make My Career पर उपलब्ध रहेगा। मैं और मेरी टीम पूरे धूमधाम के साथ आपको JE बनाने का प्रयास करेंगे। कैसे इस पे काम करेंगे इसका फर्दर वीडियो आएगा। आज हम अपने वीडियो पे केंद्रित रहते हैं, आगे बातचीत को बढ़ाते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज और देख लीजिए, रीजनिंग का 50 मार्क्स का 50 क्वेश्चंस आएगा। रीजनिंग बहुत स्कोरिंग है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। और वैसे भी बीटेक और डिप्लोमा के लोगों से ये उम्मीद की जाती है कि आपका रीजनिंग, आपका एटीट्यूड जो होगा वो अच्छा होगा। तो रीजनिंग में बेटा मेरे इंस्टीट्यूट के बच्चे रीजनिंग में जो SSCJE में सेलेक्ट हुए हैं वो 49 मार्क्स तक ले आए हैं, 48 मार्क्स तक लाए हैं। और कितने ऐसे बच्चे जो सेलेक्ट नहीं हो पाए शुरुआती पहले अटेम्प्ट में, बाद में सेलेक्ट हुए, वो फिफ्टी फोर्टी फाइव प्लस लाए हैं, 45 से ज्यादा नंबर। तो रीजनिंग में आपको स्कोर करना पड़ेगा, सिंपल रीजनिंग आती है JE एग्जामिनेशन में, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आगे बढ़ा जाए। ओके, लास्ट में मैंने एक कोट लिखा है आपके लिए, और इस कोट के बाद मैं आपको थोड़ा एक स्ट्रेटजी पे 5 मिनट बताऊंगा कि कैसे हमें काम करना है। आपने कहा सर आपने बता तो सब दिया कि कौन सा कितना आएगा, कैसे आएगा, लेकिन पढ़ना कैसे है, पढ़ना कैसे है उस विषय पे आएंगे। क्योंकि अभी लॉकडाउन का समय चल रहा है और बच्चों के पास या बहुत सारे लोगों के पास एक चीज़ की शिकायत है कि अभी काम करने का मन नहीं कर रहा, पढ़ने का मन नहीं कर रहा, बड़ी एंजाइटी है, बड़ा अवसाद है आसपास, बड़ी नेगेटिविटी फैली है। ये कोटेशन मुझे बड़ा पसंद है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। क्या लिखा है जरा पढ़िएगा। When the seas have storms, the fisherman came, the fisherman comes and repair the net. जब समुद्र में तूफान आता है ना, तो उस समय जो मछुआरा होता है वो अपने जाल को, अपने नेट को रिपेयर करता है। I think this is the right time to repair your net. आप अपने जाल को जितने अच्छे से रिपेयर कर सकते हैं इस समय करिए। इतना समय आपको कभी जीवन में शायद नहीं मिलेगा खुद पर बात करने के लिए, खुद पर काम करने के लिए, खुद से खुद के साथ बतिया करके अपनी चीजों को अच्छा करने के लिए।
और ऐसा कहाँ लिखा है कि जो लॉकडाउन में आप पढ़ेंगे वो किसी अन्य एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप उसे नहीं कर पाएंगे या पूछा नहीं जाएगा? तो किसी एग्जाम में नोटिफिकेशन नहीं आया ना कि लॉकडाउन में जो पढ़ा है वो किसी एग्जाम में नहीं माना जाएगा। तो भैया सबसे अच्छा समय है ये पढ़ने का। और आप जानते हैं हम लोग के समय पे जब हम लोग बीटेक करके निकले थे तो हम लोगों ने प्राइवेट सर्विसेज किया, उसके बाद जब गवर्नमेंट सर्विस हम लोगों ने क्रैक किया तो एक चलन था कि नौकरी छोड़ के आओ, पाँच सात महीना घर में बैठ के तैयारी करो और सेलेक्ट हो जाओ किसी जॉब में। तो आपको तो पाँच सात महीना ऐसे ही मिल रहा है लॉकडाउन के कारण। आपके लिए सबसे अच्छा समय है, मैं बोलता हूं स्टूडेंट्स के लिए इस समय सबसे अच्छा समय है, क्योंकि वो आराम से घर बैठ के पढ़ाई कर सकते हैं और make my career आपको घर पे online classes प्रोवाइड करने जा रहा है। तो इस कोटेशन जिससे मैं बहुत प्रभावित हूं और मैं आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप प्रभावित होंगे और आप इसका अर्थ समझेंगे, न केवल अर्थ समझेंगे बल्कि अपने जीवन में इसे उतारने का भी प्रयास करेंगे। अब मैं छोटी सी एक रणनीति बताने जा रहा हूं कि आपको क्या-क्या चीजें करनी हैं। चार चीजें करनी हैं। मुश्किल से पांच मिनट का समय मैं आपका और लूंगा और चार चीजें आपको बताऊंगा। चारों चीजें फॉलो कर लीजिएगा केवल एक साल। मैं चार साल और पंचवर्षीय योजना बना के आपसे नहीं कर तैयारी करिए, केवल एक साल आठ से दस महीने तैयारी कर लीजिए, आप JE गवर्नमेंट सर्विस में होंगे। आप देखिए क्या है वो चार चीजें, आइए बात करते हैं। अब हम लोगों ने पीपीटी से काफी काम कर लिया, हम लोग कुछ लिख के बात करते हैं। चलिए हम लोग चार डायमेंशंस पे बात करेंगे, फोर डायमेंशंस। ये फोर डायमेंशंस क्या हैं? ये हमारे स्टडी के पैटर्न है, चार डायमेंशन। क्या क्या करना है आपको JE बनने के लिए? पहला काम करना है आपको अपने कॉन्सेप्ट पे काम करना है, जिसको सरल भाषा में आप थ्योरी बोलते हैं। अगर आपको थियरी नहीं पता है, अगर आपको नॉलेज नहीं है, तो आप क्वेश्चंस नहीं लगा सकते, आप न्यूमेरिकल्स नहीं लगा सकते। सबसे पहले अपने थ्योरेटिकल पार्ट को बहुत मजबूत करिए। If you are not good in theory, you can not attack on the questions. आप क्वेश्चंस पे तब अटैक करेंगे जब थ्योरेटिकली बहुत स्ट्रांग रहेंगे। उदाहरण के तौर पे मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। आपने पढ़ा होगा, आपने गैस इक्वेशन पढ़ा होगा, gas equation, ideal gas equation पढ़ा होगा। कभी आपने पढ़ा होगा ये लिखा रहता है PV is equal to RT, कभी लिखा रहता है PV is equal to nRT, कभी लिखा रहता है PV is equal to mRT, कभी लिखा रहता है PV is equal to KRT। मुझसे बच्चे पूछने आते हैं कि सर ये नहीं समझ में आता कि ये कहाँ लगाऊं, ये कहाँ लगाऊं, ये कहाँ लगाऊं, ये कहाँ लगाऊं, और इन सबके चारों में अंतर क्या है।
ये क्यों नहीं समझ में आता? क्योंकि थ्योरेटिकली आप वीक हैं, और जब तक आप थ्योरेटिकली वीक रहेंगे तब तक क्वेश्चन आपसे नहीं निकलेगा। तो पहला काम आपको करना है कि आपको अपनी थियरी को बहुत स्ट्रांग करना है, थियरी को बहुत स्ट्रांग करना है। अगर आपको पता है कि विस्कोसिटी क्या होती है, श्यानता क्या चीज है, तब आप विस्कोसिटी के क्वेश्चंस लगा पाएंगे। अगर आपको पता है कंप्रेसिबिलिटी क्या है, बल्क मॉडुलस क्या है, तब आप उसको कर पाएंगे। अगर आपको पता है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में मोहर सर्किल का कॉन्सेप्ट क्या है, क्यों बनाते हैं मोहर सर्किल, मोहर सर्किल में इस एक्सिस पे क्या रखते हैं, इस एक्सिस पे क्या रखते हैं, कौन सा मोहर सर्किल ओरिजिन के लेफ्ट साइड आता है, कौन सा राइट साइड आता है, मोहर सर्किल एक्स एक्सिस पे आता है कि वाई पे आता है, वाई पे क्यों नहीं आता है, ये सारी बातें आप तब सवाल कर पाएंगे जब आपको थ्योरेटिकली स्ट्रांग होंगे, और मैं बनाऊंगा आपको थ्योरेटिकली स्ट्रांग। तो पहला काम हमें करना है कंसेप्चुअली थ्योरेटिकली बहुत स्ट्रांग बनना है। दूसरा जो है वो है हमें क्वेश्चंस के बारे में। जब तक आप क्वेश्चंस नहीं लगाएंगे, आपकी थ्योरी बहुत अच्छी है लेकिन आप क्वेश्चंस नहीं लगाएंगे। सचिन तेंदुलकर बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं, बहुत उनको क्रिकेट का ज्ञान है, लेकिन फिर भी जो मैच होता है उससे पहले वो प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तो आपके पास कितनी थ्योरी क्यों ना हो, लेकिन प्रैक्टिस जरूरी है, क्वेश्चन जरूरी है आपको। हम आपको जो क्वेश्चंस कराते हैं वो हम आपको बुकलेट्स प्रदान करेंगे क्वेश्चंस का। क्वेश्चंस जो होंगे हमारे वो दो तरह के होंगे, एक हमारा होता है BLQ और एक हमारा होगा ALQ। BLQ का मतलब है बेसिक लेवल क्वेश्चंस, ALQ का मतलब है advance level questions. Basic level questions आपको आपके एग्जामिनेशन से परिचय करवाएंगे कि what is the pattern of a particular examination. Advance level questions वो क्वेश्चन होते हैं, आपने अक्सर सुना होगा कि सर 100 में 80 क्वेश्चन तो सही थे, 20 क्वेश्चन पता नहीं कहां से आ गए थे। वो पता नहीं कहां से नहीं आते हैं, एडवांस लेवल एग्जाम से आते हैं। जैसे JE में बहुत सारे क्वेश्चन 5 7 10 क्वेश्चन GATE से, ईएसई से डाल दिए जाते हैं। युद्ध जीतना है तो युद्ध में जाने से पहले सारे हथियार लेके जाइए, शिकायत करने का मौका, एक्सक्यूज देने का मौका बाद में न रहे। मैं आपको एडवांस लेवल क्वेश्चंस भी कराऊंगा, आपको पूरी तरह से तैयार करके तब भेजूंगा एग्जामिनेशन में, ताकि आप JE बन के आए। तीसरा, तीसरा जो डायमेंशन है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं इस पर सबसे ज्यादा काम करता हूं। ये है डाउट क्लियरिंग सेशन। बेटा ऑनलाइन में तो और अच्छा फायदा है कि मैं 24/7 आपके लिए अवेलेबल हूं। ऑफलाइन में तो ये था कि भाई जिस पीरियड में हम लोग क्लासेस चल रही हैं सुबह 7 से शाम 7 तक, तब तक मैं था। और ऑनलाइन में आप 24/7 व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम ग्रुप पे फ़ोन करके मुझसे अपने डाउट सॉल्व कर सकते हैं।
अगर आपको डाउट हो रहा है क्लास में और हिचक भी होती है कई बार कि नहीं पूछ पाते हैं लोग कि अरे बेइज्जती ना हो जाए, कोई बात नहीं, मत पूछिए, कोशिश करिए क्लास में पूछिए, कोई बेइज्जती नहीं है। लेकिन अगर आप परेशान हैं तो मत पूछिए, तो बाद में जरूर पूछिए। लेकिन एक काम हमेशा करिए, डाउट को कैरी मत करिए एग्जामिनेशन हॉल तक, उसे यहीं क्लियर करके खत्म करिए। और मैं किसी बच्चे को कभी भी जरा सा भी नहीं बोलता हूं, डांटता हूं डाउट पूछने पे। आप मुझसे दो का पहाड़ा भी पूछने आएंगे, मैं बड़े खुशी से बताऊंगा आपको। डाउट क्लियर रहेगा तो एग्जामिनेशन क्रैक करना बेहद आसान हो जाएगा। और इस दुनिया में डाउट उसी को आता है जो पढ़ाई करता है, जो पढ़ता ही नहीं उसे कोई डाउट नहीं है। आप पढ़ने वाले हैं तो आपके पास डाउट होगा, ठीक है। Doubt clearing session is very important. Online classes में भी मैं डाउट क्लियरिंग सेशन जरूर रखूंगा। मेरा सिलेबस दो दिन बाद पूरा हो वो मुझे संतोष है, लेकिन आप डाउट लेके एग्जाम हॉल में जाए वो मुझे संतोष नहीं है। आगे बात करते हैं इसका चौथा भाग, डी फॉर डायमेंशंस, फोर डायमेंशंस हैं इसके। चौथे भाग में आता है टेस्ट। टेस्ट जरूर दीजिए। टेस्ट आपका सही आकलन करता है। अपना आकलन करने से बचेंगे तो कभी जीवन में आप सफल नहीं। आपने कितना पढ़ा है, Thermodynamics आपकी कितनी मजबूत है, ये आप नहीं बताएंगे, ये आपके मार्क्स बताएंगे। और सिलेक्शन मार्क्स के बेसिस पे। तो अपनी गलतियों को जानने का सबसे बढ़िया माध्यम है टेस्ट। और टेस्ट के साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज आपकी गलतियों का तो आकलन करता ही है, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज से एक फायदा आपको और होता है कि जिस माहौल में आपको एग्जाम देना है, टेस्ट सीरीज आपको वो माहौल प्रदान करता है, वो एम्बियंस प्रोवाइड करता है। आप जब टेस्ट सीरीज कभी दीजिए ना, तो आप कोशिश करिए कि उस समय आपका वही रहे जो एग्जाम का समय होता है, और आप उसी तैयारी से जिस मेंटल प्रिपेयर होकर के आप मेंटली प्रिपेयर होकर आप जाते हैं ना एग्जाम देने, आप घर बैठ के भी टेस्ट सीरीज दे रहे हैं तो वैसे ही दीजिएगा, तब देखिए कितना फायदा मिलता है आपको। आप एम्बियंस से आपका बिल्कुल आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। मैं आपको टेस्ट सीरीज करा करके 20-25 बार उसी सिचुएशन से गुजारूंगा जिसे एग्जाम हॉल में गुजरना है। पहुंचते पहुंचते तो सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी यार। ये चार डायमेंशंस थे। बहुत सारे छात्रों ने मुझसे ये रिक्वेस्ट की थी कि सर आप जरूर बना के बताइए कि कैसे तैयारी करनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। मैंने कोशिश करी, मुझे नहीं पता मेरी कोशिश कितनी सार्थक है और ये कहाँ तक जाएगी। जब आप इसे शेयर करेंगे और अपने तक न रख के अपने बहुत सारे दोस्तों के तक इसे पहुंचाएंगे और उन्हें बताएंगे कि Make My Career पे सिर्फ आपको पढ़ाया नहीं जाता, बल्कि पढ़ाने के साथ साथ जीवन में जे सफलता के जो भी मानदंड हैं, JE बनना है, जो भी बनना है आपको, उसको सिखाने के लिए भी पूरा प्रयास किया जाता है। तब मुझे लगता है कि मेरी ये मेहनत सफल हुई। बहुत बहुत।